आपको अपनी सेक्स लाइफ को ठीक करना है तो आपको SEX STAGE को understand करना होगा, तब ही आप अपनी सेक्स लाइफ को हेल्दी कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप जो ट्रीटमेंट ले रहे हैं, जो प्रयास कर रहे हैं, जो आप गोलियां खा रहे हैं, Viagra type of the medicine, इससे आपकी सेक्स समस्या सॉल्व नहीं होगी। Viagra type of the medicines आपको कुछ टेम्परेरी फ़ायदा दे सकते हैं और इसका 10 से 15% रोल हो सकता है आपके सेक्सुअल वेलनेस को या सेक्सुअल health को ठीक करने में। इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता इसका कोई कंट्रीब्यूशन है और इसके अपने साइड इफ़ेक्ट हैं और इसके अपनी आदतें पड़ती हैं। तो कोई दवाई, कोई जादुई टैबलेट से या कोई जादुई इलाज इसका नहीं होता है। आपको अपनी health को समझना होगा, अपनी डिज़ायर को समझना होगा, आपको अपनी लिमिटेशंस को समझना होगा और आपको अपने पार्टनर के साथ कनेक्ट करना होगा। यदि आप कनेक्ट करना चाहते हैं, आप स्टिमुलेशन चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि नेचुरली ये चीज़ ठीक हो जाए, तो उसके लिए सेक्स स्टेजेस को आपको समझना होगा। सेक्स की अपनी 4 स्टेजेस होती हैं, जिन स्टेज को वन बाई वन यदि हम अचीव करें, वन बाई वन आप स्टेप इन करें उस पर, तो हम अपनी सेक्स डिज़ायर को, सेक्सुअल एनर्जी को सस्टेन कर सकते हैं और सेक्स को काफ़ी ब्यूटीफुल, लंबा और अच्छा बना सकते हैं, जिससे कि दोनों लोगों को काफ़ी फ़ायदा होगा। तो सबसे पहली जो SEX STAGE है वो होती है आपकी डिज़ायर, डिज़ायर लिबिडो। डिज़ायर और लिबिडो मतलब वो विचार, वो थॉट आपके अंदर आना। जब आप डिज़ायर आती है, जब आप हम इमेजिनेट करते हैं या जब हम सोचते हैं या कुछ ऐसा हम देखते हैं, तो हमारे अंदर वो डिज़ायर, वो लिबिडो स्टार्ट होता है। डिज़ायर लिबिडो स्टार्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि डिज़ायर लिबिडो स्टार्ट नहीं होगा तो आपकी बॉडी के अंदर हार्मोनल बायोकेमिकल चेंज नहीं आएंगे और फिर आपको इरेक्शन की समस्या आएगी। दूसरी स्टेजेस होती है कि जिसमें हम एक्स्ट्रा excitement होता है, यानी डिज़ायर लिबिडो यदि आया है और वो डिज़ायर लिबिडो यदि आप कुछ समय तक आपने उसके साथ अपने ब्रेन को, शरीर को रखा, तो फिर सेकंड स्टेज डेवलप होगी, वो उसको कहते हैं हम excitement. आपने देखा है कि बहुत सारे लोगों के अंदर कोई excitement ही नहीं होता है। Excitement तब नहीं होगा जब डिज़ायर नहीं है, लिबिडो नहीं है। तो excitement का मतलब होता है कि हमारे बॉडी के लेवल पे वो हार्मोन्स, वो बायोकेमिकल चेंज स्टार्ट होता है, वो टेस्टोस्टेरोन, एंड्रोजन, ये सब स्टार्ट होते हैं और फीमेल्स के अंदर प्रोजेस्टेरोन ये स्टार्ट होता है। तो excitement के दौरान आपको इरेक्शन स्टार्ट होगा, जो आपके ब्रेस्ट हैं, जो निपल्स हैं, उस वो हार्ड होंगे और आपका फेस का एक्सप्रेशन चेंज होगा, बॉडी का रिएक्शन चेंज होगा, ब्लड प्रेशर, पल्स, ये सब चेंज होंगे और थोड़ा सा आप एक्साइटेड, और कई बार आपने देखा है कि एंजाइटी भी फील करते हैं। तो excitement is a very important part. Excitement के दौरान हमारी बॉडी के अंदर हार्मोनल बायोकेमिकल चेंज शुरू होता है, क्योंकि सेक्स एक टोटल हार्मोनल रिएक्शन है, एक टोटली मेंटल फिजियोलॉजिकल रिएक्शन है आपके शरीर का। उसके बाद आती है आपकी थर्ड स्टेज, जिसको हम orgasm कहते हैं। थर्ड स्टेज में आप पेनिट्रेटिव सेक्स को स्टार्ट करते हो, उसके अंदर हगिंग, teaching, स्मूचिंग, लिकिंग ये सब आता है और आप दोनों लोगों के बीच में वो excitement के बाद वो इंटरनल हार्मोनल बायोकेमिकल चेंज शुरू हो जाता है और वो हमारे एक्शन में, वो हमारे ऑर्गन्स के लेवल पे, वो हमारे रिएक्शन में, वो फिजियोलॉजिकल लेवल पे दिखाई देता है। इसके बाद आता है फोर्थ स्टेज आपका। लेकिन फोर्थ स्टेज से पहले मैं थर्ड स्टेज में एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि फीमेल्स को orgasm हो पेनिट्रेटेड सेक्स के या वेजाइनल सेक्स के दौरान, ऐसा आवश्यक नहीं है। Most of the females penetrated sex के दौरान orgasm को अचीव नहीं करती, या कई बार देखा जाता है कि वो सिक्रीशन भी नहीं होता, वो डिस्चार्ज भी नहीं होती। तो फीमेल्स का जो orgasm है वो लेट हो सकता है, पहले हो सकता है, या उस दौरान ना हो, तो that is completely normal. Females का जो orgasm है उसके लिए penetrated sex is the not only the guarantee. वो मैस्टरबेशन से हो सकता है, विदाउट मैस्टरबेशन हो सकता है, सोचने से हो सकता है, टचिंग से हो सकता है, लिकिंग से हो सकता है। तो there are the n number of reason. But orgasm achieve करने के लिए एक फीमेल को ऑन एन एवरेज बारह से अठारह मिनट लगते हैं या इससे ज़्यादा भी लग सकते हैं। एक आदमी को ये orgasm अचीव करने के लिए फाइव टू एट मिनट्स लगते हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि फोर प्ले लंबा हो, थोड़ा सा स्लो हो, स्लो हो और टाइम ड्यूरेशन थोड़ा सा ज़्यादा रहे। यदि आपने टोटल इस फोर स्टेज को लगभग तीस से चालीस मिनट में यदि जिया है तो orgasm भी होगा, सिक्रीशन भी होगा और दोनों लोग कंप्लीटली एक यूनियन इंक्लाइनेशन में भी जाएंगे और दोनों लोगों को ही इससे फ़ायदे भी होंगे। उसके बाद आता है फोर्थ स्टेज, जिसको हम resolution कह सकते हैं। एंड द resolution में ये होता है कि एक सिक्रीशन के बाद, orgasm के बाद बॉडी सेटल डाउन होती है, चेंज होती है और उस फीलिंग को हम प्रोलॉन्ग फील करते हैं, तो ये resolution होता है। तो यदि आप अपनी सेक्स लाइफ को ठीक करना चाहते हैं तो चारों स्टेज को समझिए, चारों स्टेज को जीने की कोशिश करिए, कनेक्टेड रहिए और थोड़ा सा टाइम गुजारिए और उसके साथ साथ अच्छी नींद लीजिए, अच्छे क्वालिटी का प्रोटीन खाइए और रेगुलर व्यायाम करिए और कुछ ना कर पाएँ तो वॉकिंग करिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव माइंडफुलनेस या पॉजिटिव मेडिटेशन आप करिए, उससे फिर आपको काफ़ी फ़ायदे होंगे। Thank you very much and take care yourself.